शुरुआत कैबिनेट में जो फैसले लिए गए उस खबर के साथ। PM Modi की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल की आज बहुत ही महत्वपूर्ण बैठक हुई। केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि मंत्रिमंडल ने Mera Yuva Bharat यानी MY Bharat की स्थापना को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री ने कहा कि MY Bharat प्लेटफॉर्म पर करोड़ों की तादाद में विदेश और देश से युवा जुड़ेंगे। साथ ही साथ केंद्रीय कैबिनेट ने लिथियम और नियोबियम के लिए तीन परसेंट और रेयर अर्थ एलिमेंट्स यानी आरईई के लिए एक फीसद की रॉयल्टी रेट तय कर दी है। कैबिनेट के इस फैसले के बाद केंद्र सरकार देश में पहली बार लिथियम, नियोबियम और आरईई ब्लॉक की नीलामी अब कर सकेगी।
देश को विकसित बनाने के सपने को साकार करने में युवा अधिक से अधिक भागीदारी निभा सकें, इस दिशा में मोदी सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने युवा विकास और युवा नेतृत्व वाले विकास के लिए प्रौद्योगिकी द्वारा संचालित एक व्यापक सक्षम तंत्र के रूप में कार्य करने और युवाओं को समान पहुंच प्रदान करने के लिए एक स्वायत्त निकाय Mera Yuva Bharat MY Bharat की स्थापना को मंजूरी दे दी है। इस प्लेटफॉर्म का उद्देश्य युवाओं की आकांक्षाओं को साकार करना और विकसित भारत बनाने में भागीदारी को बढ़ाना है। Mera Yuva Bharat MY Bharat का प्राथमिक उद्देश्य इसे युवा विकास के लिए एक संपूर्ण मंच बनाना है। नई व्यवस्था के तहत संसाधनों तक पहुंच और अवसरों से जुड़ाव के साथ युवा समुदाय परिवर्तन एजेंट और राष्ट्र निर्माता बन जाएंगे, जिससे उन्हें सरकार और नागरिकों के बीच युवा सेतु के रूप में कार्य करने की अनुमति मिलेगी। Mera Yuva Bharat MY Bharat की स्थापना से युवाओं में नेतृत्व क्षमता विकसित करने में मदद मिलेगी। युवा आकांक्षाओं और सामुदायिक आवश्यकताओं के बीच बेहतर तालमेल हो सकेगा। इस प्लेटफॉर्म को इकतीस अक्टूबर को लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के दिन राष्ट्र को समर्पित किया जाएगा।
युवाओं की ऊर्जा का कर्तव्य बोध और सेवा भाव के साथ राष्ट्र निर्माण में उपयोग करने के उद्देश्य हेतु MY Bharat नाम की एक यूनानिमस संस्था बनाने का निर्णय लिया है। MY Bharat, Mera Yuva Bharat. युवाओं को विभिन्न स्कीम्स, प्रोग्राम्स के साथ जोड़ा जाएगा और एकीकृत मैकेनिज्म के अंतर्गत फोकस रूप से भारत सरकार के जो कार्यक्रम है युवाओं से जुड़े उनको इकट्ठे एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए, जिसमें होल ऑफ गवर्नमेंट की अप्रोच के साथ हम गवर्नमेंट या अन्य स्टेक होल्डर्स को भी वहाँ पर जोड़ें और युवाओं की उसमें भूमिका और सुदृढ़ करें।
एक अन्य अहम फैसले के तहत केंद्रीय मंत्रिमंडल ने तीन खनिजों की रॉयल्टी दर को मंजूरी देने का फैसला लिया है। इनमें लिथियम और नियोबियम और रेयर अर्थ एलिमेंट्स आरईई के लिए रॉयल्टी दर तय की गई है। इसके लिए खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन एमएमडीआर अधिनियम की दूसरी अनुसूची में संशोधन को मंजूरी दे दी गई है। इस फैसले से स्वदेशी खनन को प्रोत्साहित करने से आयात में कमी आएगी और संबंधित उद्योगों तथा अवसंरचना परियोजनाओं की स्थापना होगी। इस प्रस्ताव से खनन क्षेत्र में रोजगार बढ़ने की भी उम्मीद है। हाल ही में खान और खनिज विकास और विनियमन संशोधन अधिनियम 2023 संसद द्वारा पारित किया गया था, जो 17 अगस्त 2023 से लागू हो गया है। संशोधन के जरिए अन्य बातों के अलावा लिथियम और नायोबियम सहित छह खनिजों को परमाणु खनिजों की सूची से हटा दिया गया है, जिससे नीलामी के माध्यम से निजी क्षेत्र को इन खनिजों के लिए रियायतें देने की अनुमति मिल जाएगी। इसके साथ ही कैबिनेट ने इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और पापुआ न्यूगिनी के सूचना और संचार प्रौद्योगिकी मंत्रालय के बीच डिजिटल परिवर्तन के लिए जनसंख्या पैमाने पर लागू सफल डिजिटल संसाधनों को साझा करने के क्षेत्र में सहयोग के लिए 28 जुलाई 2023 को हस्ताक्षरित एक समझौता ज्ञापन को अपनी मंजूरी दे दी है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत गणराज्य के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और फ्रांस के अर्थव्यवस्था, वित्त और औद्योगिक और डिजिटल संप्रभुता मंत्रालय के बीच समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर करने को भी मंजूरी दे दी है। शैलेंद्र मिश्र के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, DDNews.